Hello everyone, I am Shalini Singh and welcome to my channel. इस वीडियो में हम राष्ट्रीय पोषण कार्यक्रम के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पे हम उन कार्यक्रम के बारे में पढ़ेंगे जो पोषण के लिए चलाए जा रहे हैं नेशनल लेवल पे। तो अगर आप TGT PGT की तैयारी कर रहे हो home science में, तब ये वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे जो हम पोषण कार्यक्रम पढ़ेंगे वो पांच प्रकार के हैं। पहला है ICDS यानी कि समन्वित बाल विकास सेवाएं। दूसरा है MDMP यानी कि Mid Day Meal, जो दोपहर का भोजन कार्यक्रम होता है उसकी बात हो रही है। थर्ड है विटामिन ए की कमी से होने वाली जो अंधता है उसके बचाव के लिए राष्ट्रीय उन्मूलन कार्यक्रम। फोर्थ है nnacp यानी कि राष्ट्रीय पोषण संबंधी एनीमिया नियंत्रण कार्यक्रम। उसके बाद फिफ्थ है राष्ट्रीय आयोडीन न्यूनता जनित दोष नियंत्रण कार्यक्रम, जिसको हम बोलते हैं niddcp। ठीक है, इंग्लिश में भी इसको एक बार देख लेंगे। देखो यहाँ पे जो फर्स्ट है ICDS, इसको बोलते हैं integrated child development service. Second है mid day meal programme. Third है national control programme for prevention of nutritional blindness due to vitamin A deficiency. Fourth है national nutritional anaemia control programme, ठीक है, जिसको nnacp बोलते हैं। उसके बाद niddcp है, जिसका ना जिसको कहते हैं, जिसका फुल फॉर्म है national iodine deficiency disorder control programme. तो आप इंग्लिश में भी एक बार इसको देख लेना, ठीक है। तो हम बारी बारी से सबको देखेंगे। सबसे पहले हम ICDS को देखेंगे। तो ये जो ICDS में सेवाएं दी जाती हैं ये बेसिकली बच्चों और प्रेग्नेंट लेडीज़ को दी जाती हैं। उन लेडीज़ को भी दी जाती हैं जिनके बच्चे अभी थोड़े छोटे होते हैं, पाँच साल तक के होते हैं, ठीक है, ताकि वो अपने बच्चों की अच्छे से देखभाल कर पाएँ। ये पूरा कार्यक्रम बच्चों और प्रेग्नेंट लेडी पे ही बेस्ड है, ठीक है। तो अगर बच्चे अच्छा पोषण ग्रहण नहीं करेंगे तो वो स्वस्थ भी नहीं होंगे, और अगर वो स्वस्थ नहीं होंगे तो वो पढ़ाई में रुचि भी नहीं दिखाएंगे। और फिर इस तरह से अगर उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा तो बच्चा हो सकता है डायरिया से पीड़ित हो जाए, ठीक है। और अगर इस स्थिति में उसे अच्छा पोषण नहीं दिया गया तो उसका न्यूट्रिशनल लेवल जो है, पोषण स्तर जो है, वो गिरता ही जाएगा, ठीक है। तो इसी वजह से ये कार्यक्रम चलाया गया जिसमें बच्चे को पोषण भी दी जाए, स्वास्थ्य सेवाएं भी दी जाएं और उसे एजुकेशन भी दी जाए, बेसिक एजुकेशन दी जाए, ठीक है। स्वास्थ्य सेवाओं में पता है क्या होता है, उनकी पूरी मॉनिटरिंग होती है। देखा जाता है कि बच्चे का जो वृद्धि और विकास है उसकी एज के हिसाब से हो रहा है या नहीं हो रहा है। इसीलिए ICDS कार्यक्रम हमारे पूरे देश में चलाया जाता है, जो कि बच्चों और बच्चों की वृद्धि और विकास के लिए ज़रूरी है, ठीक है। तो अब ये क्या-क्या व्यवस्था करता है वो यहाँ पे बताया गया है। तो देखो, सबसे पहले तो ये स्वास्थ्य के लिए क्या व्यवस्था करता है, ये टीकाकरण करवाता है, ठीक है, बच्चों को जो भी इंजेक्शन ज़रूरी हैं उनके वृद्धि और विकास के लिए वो लगवाता है। बच्चों की नियमित स्वास्थ्य जांच होती है, उनकी पूरी बॉडी को मॉनिटर किया जाता है कि वो एज के हिसाब से उनकी हाइट और वेट बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है। फिर अगर कोई उनको स्वास्थ्य सेवा की ज़रूरत है तो बच्चों को बताया जाता है, उनके पेरेंट्स को बताया जाता है कि इनको इस डॉक्टर को दिखाइए या इनको ये खाना खिलाइए। और अगर छोटी मोटी बीमारी है तो उसके इलाज की व्यवस्था भी ICDS करता है, ठीक है। पोषण के क्षेत्र में ये क्या करता है, देखो बच्चों को आहार देता है, ये पूरक आहार देता है, वृद्धि का निरीक्षण करता है कि बच्चे की वृद्धि अच्छे से हो रही है या नहीं हो रही है। उसके अलावा पोषण व स्वास्थ्य शिक्षा दी जाती है बच्चों को भी और उनके पेरेंट्स को भी, उनके माँ बाप को भी, ठीक है, खासकर माँ को, क्योंकि माँ ही बच्चे का ख्याल रखती है, वही उसके उसके खाने पीने का ध्यान रखती है। इसके अलावा इसका तीसरा काम ये है कि ये प्रारंभिक बाल्यावस्था में बच्चों की देखरेख भी करता है, साथ ही साथ स्कूल पूर्व शिक्षा देता है, प्री स्कूल एजुकेशन देता है। जैसे स्कूल जाने से पहले बच्चे को थोड़ा मोड़ा ज्ञान होना चाहिए ना कि स्कूल में कैसे बैठते हैं, कैसे टीचर्स से बात करते हैं, वो सब यहाँ पे सिखाया जाता है, ठीक है। तो ये किसके लिए है, तीन से छः एज का जो बच्चा होता है उनके लिए है, ठीक है। तो अब इसमें क्या किन किन चीज़ों को शामिल किया गया है वो यहाँ पे बताया गया है। तो देखो यहाँ पे बहुत सारी अन्य सहायक सेवाएं भी हैं, जैसे आपने आंगनवाड़ी सुना होगा, आंगनवाड़ी ICDS के अंदर ही चलाया जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ इसमें स्वच्छ पेयजल की भी व्यवस्था की जाती है, पर्यावरणीय स्वच्छता पे भी ध्यान दिया जाता है, महिला सशक्तिकरण के भी कार्यक्रम चलाए जाते हैं और अनौपचारिक स्कूल पूर्व शिक्षा भी दी जाती है और एडल्ट एजुकेशन भी दी जाती है, ठीक है, वयस्क शिक्षा भी दी जाती है यहाँ पे। तो ICDS के अंदर आने वाली जो सेवाएं हैं, जिसमें हम क्या करते हैं, जिसमें बहुत सारे केंद्र बनाए गए हैं, इन केंद्रों को हम क्या बोलते हैं, आंगनवाड़ी केंद्र कहते हैं। बहुत सारी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को आपने हो सकता है देखा भी हो, ठीक है। अब लाभार्थी कौन है, किसको ICDS से फ़ायदा होता है, तो इतना तो हमने पढ़ लिया कि बच्चों और प्रेग्नेंट लेडी को फ़ायदा होता है। तो छः से कम उम्र के जो बच्चे होते हैं उनके लिए लाभदायक है। साथ ही साथ ग्यारह से सोलह वर्ष की जो लड़कियां हैं उनके लिए भी यहाँ पे लाभ मिलता है, उनको भी बताया जाता है पीरियड्स वगैरह के बारे में, जो भी अगर एनीमिया इस वक्त बहुत ज़्यादा होता है तो उसके बारे में बताया जाता है, पोषण संबंधी जानकारी दी जाती है। गर्भवती महिलाओं और दुग्धपान करवाने वाली माताओं को भी यहाँ पे लाभ मिलता है, उनको भी बताया जाता है। इसके अलावा पंद्रह से पैंतालीस वर्ष की सभी महिलाओं को इसके अंदर कवर किया जाता है, ठीक है। सेकेंड हमारा प्रोग्राम क्या था, Middaymealprogramme, दोपहर का भोजन कार्यक्रम। तो ये भी छः से ग्यारह वर्ष के बच्चों के लिए है, प्राइमरी स्कूल के बच्चों के लिए है। अब तो इसमें अपर प्राइमरी को भी शामिल कर लिया गया है, मतलब फिफ्थ सिक्स से लेके एट्थ क्लास को भी अब इसमें शामिल कर लिया गया है। तो इसका देखो मेन उद्देश्य ये है कि अगर बच्चे को पूरा खाना मिलेगा तो बच्चे का पढ़ाई में भी मन लगेगा। तो और इस लालच में बच्चा स्कूल भी जाएगा, क्योंकि हफ्ते का पूरा इन लोग का पूरा मेन्यू होता है ना कि इस दिन ये खाना मिलेगा, इस दिन ये खाना मिलेगा, तो उस हिसाब से बच्चों को थोड़ा लालच भी होता है, पेरेंट्स को भी लगता है कि बच्चे स्कूल जाएंगे तो उनको थोड़ा पोषण मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा बच्चों को और भी चीज़ें दी जाती है, जैसे बच्चों को कॉपी किताब भी मिलती है, बैग वगैरह भी मिलता है, यूनिफॉर्म भी मिलता है, तो वो सब अलग की चीज़ है। मिड डे मील का मेन प्रोग्राम यही था कि बच्चों में बच्चे स्कूल ज़्यादा से ज़्यादा आएँ, ठीक है, बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेटेड हों। तो यहाँ पे मुख्य उद्देश्य क्या है कि बच्चों को आहार मिले, और इसका एक फ़ायदा ये भी है कि विद्यालय में जो उपस्थिति है बच्चों की, जो बच्चों की अटेंडेंस है, ठीक है, वो पूरी हो पाए। नहीं तो आपने देखा ही है गाँव में कि बच्चे एडमिशन तो करा लेते हैं स्कूल में, लेकिन स्कूल जाते नहीं हैं। अगर उनको मिड डे मील मिलेगा, खाना मिलेगा, तो वो स्कूल जाएंगे। थर्ड है राष्ट्रीय प्रोफिलैक्सिस प्रोग्राम। तो ये क्यों चलाया गया? ये इसका लक्ष्य यही है कि विटामिन ए की कमी से जो अंधापन हुआ हो रहा है उसको रोका जाए। तो इसके अंदर कौन-कौन सी सेवाएं दी जाती हैं? पहला तो ये कि लोगों को प्रोत्साहित किया जाए कि वो विटामिन ए वाले आहार लें। छः से पाँच वर्ष के जो बच्चे हैं, मतलब छः माह से पाँच वर्ष के जो बच्चे हैं, उनको मौखिक रूप से विटामिन ए की पर्याप्त मात्रा देना, मतलब इनको आ, क्या किया जाता है, ड्रॉप वगैरह पिलाई जाती है या कोई दवा वगैरह दी जाती है जिससे विटामिन ए की जो मात्रा है उनकी बॉडी में वो प्रॉपर रह पाए। इसके अलावा देखो, अच्छा यहाँ पे यही चीज़ दोबारा रिपीट हो गई है, ठीक है। लाभार्थी अब इसके कौन है? तो हमने पढ़ा छः माह से पाँच साल तक के बच्चे इसके लाभार लाभार्थी हैं। साथ ही साथ जो गर्भवती महिलाएं हैं और जो लैक्टेटिंग मदर हैं, दूध पान कराने वाली माताएं हैं, उनको भी इससे फ़ायदा होता है और पंद्रह से पैंतालीस वर्ष की सभी महिलाओं को इसमें शामिल किया गया है, ठीक है। फोर्थ है हमारा राष्ट्रीय पोषण संबंधी अनीमिया नियंत्रण कार्यक्रम, यानी कि N N A C C। इसमें क्या होता है, इसमें छोटे बच्चों और महिलाओं में जो रक्त अल्पता होती है उसको रोकने का लक्ष्य बनाया गया है, मतलब कि खून की कमी ना हो छोटे बच्चों में और माताओं में। अनीमिया का मतलब आपको पता ही होगा कि जब हमारी बॉडी में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है या हीमोग्लोबिन बिगड़ जाता है, इम्बैलेंस हो जाता है, तो उस सिचुएशन में आ, उस सिचुएशन को एनीमिया कहा जाता है या रक्त अल्पता कहा जाता है, ठीक है। तो इसके अंदर कौन-कौन सी सेवाएं प्रदान की जाती है? तो सबसे पहले तो इसमें लोगों को प्रोत्साहित किया जाता है कि वो आयरन वाले जो खाना है उसको ज़्यादा खाएं, आयरन ज़्यादा ज़्यादा लें। लौह तत्व और फोलिक एसिड संपूरक प्रदान करना, मतलब दवाएं अलग से दी जाती है ना, आपने देखा होगा कि प्रेग्नेंट लेडीज़ को और छोटे बच्चों को आयरन की गोलियां दी जाती हैं और फोलिक एसिड की भी टैबलेट्स दी जाती है, ठीक है, ताकि उनको जो है अनीमिया ना हो। गंभीर रक्त अल्पता के रोगियों का उपचार करना, अगर जिसको बहुत ज़्यादा खून की कमी हो गई है, हीमोग्लोबिन की हीमोग्लोबिन इम्बैलेंस हो गया है, तो उनका उपचार भी इस कार्यक्रम के अंदर कराया जाता है। अब इसके लाभार्थी कौन है? तो छः माह से पाँच वर्ष तक के बच्चे इसके लाभार्थी हैं, मतलब इसमें उनको फ़ायदा दिया जाता है। उसके अलावा जितनी भी प्रेग्नेंट लेडी है, लैक्टेटिंग मदर्स हैं, उनको भी फ़ायदा दिया जाता है और पंद्रह से पैंतालीस वर्ष की सभी महिलाओं को इसमें फ़ायदा मिलता है। फिफ्थ हमारा प्रोग्राम है NIDDCP, यानी कि राष्ट्रीय आयोडीन न्यूनता जनित दोष नियंत्रण कार्यक्रम। आयोडीन की कमी से जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं उनको नियंत्रित करने के लिए ये कार्यक्रम चलाया जाता है। और आयोडीन की कमी से प्रॉब्लम भी ज़्यादातर छोटे बच्चों और प्रेग्नेंट लेडीज़ को होती हैं, औरतों को होती हैं, ठीक है। छोटे बच्चों और औरतों को ही प्रॉब्लम होती है ज़्यादातर इससे, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें लोगों को ये प्रोत्साहित किया जाता है कि वो आयोडीन युक्त नमक खाएं। तो इस कार्यक्रम के अंतर्गत क्या सेवाएं दी जाती है? पहले तो समस्या का आकलन किया जाता है कि समस्या कितनी गंभीर है, ठीक है। उसके बाद आयोडीन युक्त नमक के उत्पादन विपणन के लिए व्यवस्था करना कि उत्पादन भी हो आयोडीन युक्त नमक का और उसको बेचा भी जा सके, ठीक है। उत्तम कोटि के आयोडीन युक्त नमक उपभोक्ता को प्राप्त हो, इसके लिए योग्य मात्राओं का निर्धारण करना, मतलब ऐसा हो कि जो नमक में आयोडीन की मात्रा है ना वो उचित हो। तो यहाँ पे गवर्नमेंट पूरा प्रयास करती है कि आयोडीन लोगों तक पहुँच सके, आयोडीन युक्त नमक लोगों तक पहुँच सके, जिससे कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और आपको पता है कि आयोडीन की कमी से क्या होता है, औरतों में घेंघा देखने को मिलता है, गॉइटर वाली समस्या देखने को मिलती है। इसके अलावा छोटे बच्चों में आ, मानसिक दोष देखने को मिलता है, उनका मेंटल डेवलपमेंट उतने अच्छे से नहीं हो पाता। छोटे बच्चों में बौनापन की प्रॉब्लम भी देखने को मिलती है आयोडीन की कमी से। तो इन सभी दोषों को नियंत्रित करने के लिए ये कार्यक्रम चलाया जा रहा है। तो इसी के साथ हमारा ये जो वीडियो है वो यहाँ पे पूरा होता है। हमने पांचों कार्यक्रम के बारे में पढ़ा। I hope आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अगर कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ भी लेना। Thank you for watching.